स्वागत अपका हमारी योट्यूब चानल में तो आज की वीडियो में देखेंगे टेन कलास का मायत एकसरसाइज 3.5 चल रहा है बजरगुनिंखन विधी तो बजरगुनिंखन विधी से कोश्चन सुल्फ करने के तरीका बता दिये थे आज देखेंगे दूसरा नमर कोश्चन से ठीक है तो दूसरा कोश्चन है दूसरा का पहला नमर देखेंगे ए और बी के किन मानों के लिए रैखिक समी करनों के युगम आपरिमित रूप से अनेक हल होंगे तो आपरिमित रूप से अनेक हल होंगे A और B का ऐसा कुन सा मान रखे ताकि उसमें आ परिमित रुप से अनिक हल आए वो हमको बताना है जैसे एक एक्विशन दिया हुआ 2X पलस 3Y is equal to 7 उसके बाद दूसरा है A माइनस B X पलस A पलस B Y बराबर 3A पलस B माइनस 2 तो यह दो समीकरन दिया हुआ है तो इसमें देखिए A, B, A, B, A, B लिखा हुआ है तो यह A, B का बोला है कौन सा ऐसा मान रखे A और B में ताकि यह समीकरन का यूगम आ परिमित रुप से अनिक हल आएगा तो आ परिमित रुप से अनिक हल को आता है उसको तो जानना पड़ेगा जब A1 बटा A2 बराबर आए B1 बटा B2 का और ये बराबर आए C1 बटा C2 यानि तीनों का तीनों अगर बराबर आजाए तो कहते हैं और परिमित रूप से अनेक हल है और इसका गराफ संपाती बनता है तो हमको क्या करना परेगा ये जो है इस फोम में हमको इसको बदल देना होगा ये वला को संतुलित कर देए इसको अगर संतुष्ट कर देए इसके जैसा अगर ये बन जाए तो फिर कहेंगे हाँ ये अपरिमित रूप से आनेक हल जैसा हो गिया ठीक है तो उसके लिए क्या कर है 2 है by a2 a2 है a minus b a minus b is equal to lana b b1 देखे 3 है by b2 है a plus b is equal to c 7 मान सकते हैं और इसका नीचे यह 3a plus b minus 2 छेक यह हो गया अब हमको a b a b जो दिख रहा है वही a b का हमको मान दो और निकालना है तो तो फैंसान है बस यह दोनों को एक बार सुल्फ कर दीते हैं फिर एक बार यह दोनों को पर देते हैं अपने आप यह यह और बयाबर ना है अगर तीनों बराबर है तो हम क्या आइसा नहीं लिख सकते हैं minus B, ब़ाबर 3, A, plus B. ये है, 3, बड़ा, A, plus B, तो ये फिस्याराबर है, ठीक है, ये दोनों के भाग में ले ले लेते हैं, तो बहाग में Deakka, A, plus B, भाग में है, तो इधर आके ंगुना हो जाएगा, तो 2, A, plus 2, B, हो जाएगा A और B दोनों से 2 गुना है इधर आएगे तो 3 और A 3 A हो जाएगा फिर माइनस है 3 B माइनस 3 B कोई दिकत नहीं अब A A एक तरफ करो B A B एक तरफ ताकि वो कट जाए है ना या घट जाए या जूट जाए जो भी हो तो 2 A पलस 2 B 2 A A को A के साथ लिखेंगे तो 3 A उधर है इधर लाएए तो माइनस 3 A पलस 2 B और उधर माइनस 3 B है तो इधर लेएंगे तो पलस 3 B ब्राबर उधर 0 देखें, तीन गो a में, दू गो a घट गया, तो a बचे गा और बढ़ा माइनस है तो माइनस है, यहां पलस तीन अरदो, 5b, बराबर हो गया, 0, अब यह को ऐसा लिख सकते हैं, 5b बराबर, माइनस में तुदर कर दी, जिते, 5b बराबर हो गया, a, ठीक है, तो a बराबर 5b, त इसके बाद यहां से ले करके B A का मान को या B का मान को कहीं पर भी रख दे तो एक वेल्यू आ जाएगा ठेके कैसे आएगा तो चलिए एक और समिक्रम पहले बना लेते हैं अब ये दोनों को ले लेते हैं या 3 by A plus B जो है ये बराबर है 7 by 3 A plus B minus 2 का तो ये भी भाग में है 3 B से गना होगा तो 3 B फिर 3 2 से गना होगा तो मैमिस 3 निचे बराबर इधर 7 गना होगा 9 A में 7 A घटी है तो 2 A पलस माइनस लगेगा क्योंकि बड़ा में माइनस तो 7 में 3 नी 4 B बराबर 6 देख एक कोमन निकाल लिए दिए 2 कोमन निकाल देते हैं तो A माइनस 2 दूनी 4 B बराबर 6 ये कड़ जागा 2 तिया 6 तो बच गिया A माइनस 2 B 2 B बराबर 3 स्वमिकरण 2 दूगों स्वमिकरण आ गिया अब ये दोनों स्वमिकरण देख स्वमिकरण 1 में A कमान आया है A कमान को यहां रख दो ता आ जाएगा देखिए स्वमिकरण 1 और 2 से स्वमिकरण 1 और 2 से स्वमिकरण 1 और 2 से स्वमिकरण 2 है यहाँ पर continue करिया अलग से लिखने के जोरत नहीं है यहाँ देखे ए एक जगह में 5A आया है तो लिख देंगे 5A माइनस 2B बराबर 3 कहेगा कहां से लिखा पाओ तो यहां लिख देना है समीकरण 1 से तो एक जगह में 5 भी आया था तो एक जगह 5 भी लिख दिया, 5B में 2B घटाओ, 3B बच जाएगा, बराबर 3, तो 3 3 कड़िया तो आगी अब B बराबर 1, ठीक है? तो इसको लिखने की जोरुत नहीं है, क्या आगी अब B बराबर 1, तो B का तो value आगी, हमको तो A का भी निकालन है तो यहां रख दो, तो A का निकल आएगा, B का मान समीकरण 1 में रखने पर, B का मान समीकरण 1 में रखने पर, B का मान अगर समीकरण 1 में रखते हैं, तो समीकरण 1 है, A बराबर 5B, तो देख, A बराबर आगी, तो A बराबर 5 का 5, तो A आया 5 और B आया 1, यही हमको निकालन अचल होगा चिक कोई के वान के लिए कोई हल ना हूं कि क्या कवान सा इसा मान निकाल निकाले जिसे कि उसका कोई हल ना हूआ माईनस 1 x है वाई बराबर है इधर 2k पलस 1 तो बला है इसमें कोई हल ना हो कोई हल नहीं है कोई हल नहीं कब आता है तो चुक्त कोई हल नहीं है इसलिए इसका फर्मूले बन जाएगा A1 बटा A2 बराबर B1 बटा B2 but not equal to C1 बटा C2 तो A1 और B1 खली बराबर होगा लेकिन तीसरा जो है C1 बटा C2 ये बराबर नहीं होगा चुकि इसमें बोला है कि ये का है कोई हल नहीं था आईसा जब A1 बराबर और A2 बराबर आता है तब ही कहते हैं कि इसका कोई हल नहीं है ठेख है तो almost to the psyche का मान ग्यात करना है क्या करना है के का मान ग्यात करना है तो चलिए A1 A1 में 3 है by A2, A2 में 2K-1 है बराबर B1 B1 में Y के साथ कुछ नहीं तो में k-1 है इधर नो टीक वोल आए गए यह 1 by 2 k-1 ठीक तो जो बराबर है वहां से काम होगा यह तो नो टीक वोल है उसको नहीं कर बराबर कर सकते हैं यह बराबर में इधर उदर कर सकते हैं ठीक तो देख 3 by 2 k-1 is equal to one by k-1 यह k-1 यह k-1 सब्सक्राइब 4 ۔ के के एक तरफ कर ठी के माइनस टू के हो जाएगा इधर माइनस वन और यह माइनस उधर या के पलस Taurais माइनस वहता है तीन में गटाओ दू बज गया और किये वच्टियों तो के का मान खाल निकलना था तुछ झाय तरह दो रतेने हैं बस के का मान यह कुश्चन दिया हुआ है equation 3x plus 2y is equal to 4 यह 2 समिकरन दिया हुआ है बाला है इसको प्रति अस्थबन विदी से भी हल करो और बजरुन न्विधी से भी हल करो और बताव कि कुंसा असान है ठीक है तो चलिए परजी अस्थापन विदी से हल करते हैं प्रति अस्थापन विदी से परतिव अस्थापन विधी से हल करने के लिए समी करण 1, 2 समी करण 1 से समी करण 3 बनाते हैं ठीक समी करण 1 से समी करण 1 लेंगे तो 8x पलस 5y बराबर 9 यहां से x का मान निकालते हैं तो हो जाएगा एक्स या y का निकालना है तो x ही निकाल देते हैं तो सब को हटाप फाइब उधर एक माइनस आठ गुना में तो भाग यह समीकरण 3 हो जाता है ठीक फिर इसका मान को समीकरण 2 में रखने पर तो लिखेंगे एक्स एक्स और मैनेस फाइब वाई एट प्रस्ट तू आई इस उगल टू फो एक टेगा निकते गा तो गुना का तिन नमस अधाइस नोट यह सथाइस का सथाइस पूर माइनस तीन पचे पंदर वाई और नीचे है आठ इधर व कुछ होने है तो तू आई वाई वाई पंदर वाई माइनस है माइनस करेंगे तो एक वाई बचेगा 27 पलस बढ़ा में है तो एक वाई देख वाई बटा आठ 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 है इधर है चार चार को चार तरफ लियाओ आठ को कोई दिकत नहीं भाग में है दूधर जाके गुना हो जाएगा चार अठ बत्तीस हो जाए तो य बराबर आगराया वाई अपांच वाई इतना गय तरह पयाई को है आए अब को समी करन 3 में रखने पर एक दू पर वाई का मान को अगर समी करन 3 में रखते हैं तो समी करन 3 है एक्स ब्राबर 9-5y by 8 तो हो गिया 9-5y, y का है 5 by 8, तो यह हो गिया 9-5, 25 बता 8, तो हो गिया, 25 में 9 घटाओ, तो चो कत नहों जाएगा, एक्स बता, पहले यहां का बजर गुनन खन विदी निकानले के लिए, A1, B1, C1, C2 जो है, उसाब को निकानले लेना पड़ेगा, ठीक है, तो का करें, निकानले है, चलिए, यहां पर लिख दे रहे, A1, A2, B1, B2 का है, A1 result 8 है, B1, 5 है, C1, 9 है, A2, 3 है, B2, 2 है, और C2, 4 है, थेख, आपर देखे, A, B, C, यहां पर माइनस होगा, माइनस नौ, यहां पर माइनस चार, क्यों माइनस कि देखे, इधर 9 उधर है, तो इधर आगा तो माइनस होगा, तो वह लागा, तो तो वह होगा, बजर कूर्ण विदी देख, X, X वोला में, यह हर जाता है, उसका ब by लिखाता है पिर यह, तो B है 5 गोना, यह minus 4, फिर minus पहले भी तो 2 गोना minus 9, ठिक, बराबर y बट्टे, y छोड़ते हैं तो पहले C वाला, C1 C1 यह वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, minus 9 गोना, तीन minus फिर C2, C2 minus 4 है तो minus चार यहां वोला और फिर आठ बराबर 1 by 1 रखते हैं तो यह से लिखा था आठ हुना दो माइनस तीन गुना पांच ठीक अब देगे एक सबटा पांचों के 20 माइनस में है यहां माइनस माइनस पलस नौद रहा रहा बराबर वाई बटा नौद यह सता है से माइनस में और यह सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब हो चुका है कोई दिकत नहीं है आगा बढ़ते हैं तो चाउथा नंबर में फिर चाउथा नंबर से वर्ड प्रोब्लम है तो वर्ड प्रोब्लम में सिर्फ एक्वेशन बता दे रहे हैं क्योंकि विस्था अपन विधे बता दिये विलोपन विधे बता दिये बजर गुन अन्खर विधी लगा इतना समी बन गया रिष्मी दू लेन बना है तो वही असान है ठीक निमने समस्चाओं के राइखिक समी करनों की यूग बनाई और उनके हल यादि उनका अस्तित्व है किसी बीज गनित विधी से इसका हल हमको निकालना है ठीक कोई भी विधी से इसको हल कर सकते हैं तो समी करन बना दे रहे हैं उमीद करेंगे कि इसका स्वल्यूशन आप जरूर से जरूर कर लिजेगा और कोई-कोई अगर होगा थोड़ा डिफोकल टाइप का तो उसका स्वल्यूशन भी कर देंगे जैसे पहला कुशन है एक छात्रवास में मासिक वय का एक भाग नियत है मा रुपए चात्रवास देना पड़ता है जबकि एक विजार थी बी जबकि एक विद्याति जो 26 दिन भोजन करता है छात्रवास के वय के लिए 1180 रिपी आदा करना पड़ता है तो नियत वय और परती दिन का भोजन का मुलिगात करना ठीक है तो पड़ते रणने से कौस्टन को नहीं समझ मौना नियत नियत भड़ा प्रती भोजन का ना खाने का खरचालग रहने का खरचा को एक्स माला को वाई माल Means ठीक है तो विध्यार्थी एक थे विद्यार्थी ए के लिए विद्यार्थी ए जो है वो बला कोई दिन रहा बीस दिन भोजन लिया बीस दिन तो उसका खर्चा कतना होगा उसके हम बताना बीस दिन भोजन किया है ना तो नियत खर्चा तो देना ही पड़ेगा तो नियत खर्चवा एक्स वो तो फिक्स है और वीस दिन भत्वा खाया तो 20 दिन भाद काया तो 20y हो जाएगा । टोटल खर्चा इसका लग गया कितना क्वार रूपय है 1000 रूपय है, ठीक है, 1000 ती ये समिय करन वन बन इतीक, एक क्यों जोड़े एंक ये फिक्स है, भाड़ा यतना मतलब उसको देना ही महिना यह रहने का खर्चा है उसका बी 20 रिपिया के हिसाफ से मैंने 20 दिन खाया तो ओई रिपिया के शूटे का तो 20 रख यह तो दोनों जोड़के एक हजार हुआ है ठाक है सस्ते तो है अब भिदार थी बी बिदार थी बी 비 के लिए बी के लिए כ הגل किया कई सब्सक्राइब करें तो इसको बना सकते लेकिन क्या करना है पहले जांच करने नहीं कि सब्सक्राइब करने का तरीका बहुत बचा बता दिए बहुत सारा कुशन कर दिया आराम साब अगर समझे हूंगो सही से देखे हूंगो सारा कुश्यन को ता आराम से हो जाएगा कमेंट करके अंसर बताना है हैं सब का ठीक है इसका अंसर बताई यह कितना आता है उसके बाद फिर नंबर देखे आंसर बताये गार फोर जैसा पहला का अंसर बताये गई देखते हैं कहा है है किधर चल दूसरा कुष़ए एक भीन हो जाती है जब उसके अंस से एक घटाय जाता है और वह एक गपटाचार हो जाती है जब हर में आठ जोड दिया जाता है तो वह अधिन उयाद करना है to be in मान लेते हैं माना ब्हीन में अंसर होता है तो अंस बिराबर एक्स और हर बराबर हुआ घविए तो भीन में काबला है वन भै ठीरी हो जाता है। रहानी बराबर से उदर लिखना है कभर हो जब उसके आंस से एक घटा आए जाता है तो एक से उसमें घटा दो और य में कुछ होने करना है ति ये वन गई थरी हो जाता है पहला कंडिशन ये है इस्थिति वन पहला कंडिशन ती इसको फ़र सीधा कर लो उसका बाद समीकरन माल लो तीन गुना में भाग में इधर आग खतके हो जाता है गुटा आगा लुसी भाग में चारिक स्थित रहे로 कंग इधर कर देंगा इस बनीच अब सबहरोग है ड़ान जुक्र शीटशन ऐस्थित अब इसको चाहे तो आप वी लो पैटाए आपश उलकर पर जो आसाना पो लगता है वो विधी से आप इसको हल कर सकते है ठीक क्या है आगला कोश्चन यस ने एक टेस्ट में 40 अंग लाए जब उसे परतियक सही उतर में तीन अंग सही जो बनाये थे उसका तीन नमर मिला था और गलत जो बनाये थे उसका एक नमर कटा था इसा लिखा उतर में दू नमर कट था तो 50 अंग अर्जित करता तो बोला है टेस्ट में कितना परस्ण थे यानि कोश्चन कितना है थे उसको बताना है परस्ण कितना था ठीक तो सही उतर के अंग को मान लेते हैं सही उतर के अंग एक्स मान लेते हैं और गलत उतर को मान लेते हैं य ठी पहला इस्थिति दिया हुआ है सभी सही उत्तर का आंग सही उत्तर का आंग दिया हुआ है तीन होता है 3 और X माने हैं, तिर और QWD, 10. और QWD, 10. पुर्दकी काईठो को सचन्सान को दिया होगा, उसको संख्या को हम X मान लेते हैं और गलत उतर के तना को दिया होगा उसको Y मान लेते हैं, और पपने का बेने हैं, और पुर्दक पर पर यह शायनूर कfunding में रहता ही है एक नमर कटेगा तो माइनस एक वाई माइनस एक वाई एक को लिखने की ज़ुदत नहीं बराबर आया उसको 40 नमर थो यह समीकरन ओन यह ता आप इसको 3x-y-40 बराबर 0 करकी समीकरन लिखें को इदिकत नहीं ठीक है क्यों समय उतर काइट बनाए कोश्चन की संख्या है कोश् इस एक नमर करता है एकस कुना होगा और गलत उतर का अंग यह वाई फेला आज मैंस करना होगा उल एक कि भूष्या है था इस इस्थिति में, इस्थिति दो, इस्थिति सेकेंड, सेकेंड इस्थिति में बोला, पचास अंक आता, यदि सही उत्तर का अंक, इस्थिति दो में है, सही उत्तर का अंक, सही उत्तर का अंक, सही उत्तर का अंक, चार और गलत उत्तर का अंक दिया हुआ है, दो, तो सही तो रहता तो उसका क्या आता देखिए चार और एक सब्सक्राइब निकाल सकते हैं निकल रहता है दो कमन निकाल तो बच जाएगा यहां पर यह कटेगा दो पचीस से पचास तो बचीस उधर पलस में इदरा का माइनस पचीस बराबर जीरो यह हो गया समिकरन बन गया उसके बाद पर ती अस्तपने विद्धी गुलपने विद्धी बदर गुन निकाल विद्धी कोई विद्धी से आप उसको अगला कोश्चन में आते हैं तो अगला कोश्चन है कहां किया कोश्चन कह रहा है एक राज मार्ग पर दो आस्थान ए और बी दो आस्थान है ठीक है एक सो किलोमेटर के दूरी पर है ठीक है ए और बी का दूरी एक सो किलोमेटर दिया हुआ है एक कार ए से तथा दूसरी कार बी से एक ही समय पर चलना पर आरहम करती है एक ही समय से एक कार चलना पर आरहम करती है यदि ये कार भीन भीन चालों से एक ही दिशा में चलती है तो गति को मानना एक कार की गति की गति एक कार की गति को मान लेते हैं एक किलोमेटर परतिघंटा ठीक है पर आवर और दूसरे कार की गति दूसरे कार की गति दूसरा कार जो है वाई किलोमेटर परतिघंटा की स्पीट से चल रहा है मान लेते हैं कोई दिकत नहीं ठीक है अब देखिए A से B इस तरह से दिया हुआ है माने चलिए यह a है यह b है तो यह दूनों का बीच का दूरी 100 km है पुरा 100 km एट है ठेगे और कार one car 1 जो पहीला कार यह इधर चल्ना स्रूर्प आर कार 2 दूसरा कार जो कार 1 जो है पहला कार कार 1 दुवारा तय की गई दूरी पहला कार जो है वो तय कतना दूरी की है तो दूरी पराबर होता है चाल गुना समय ठीक है चाल यानी गती है गती गुना समय ठीक तो गती को माने है एक्स किलोमेटर प्रति घंटा और समय कतना में टकराता है पांच में न पांच में तो 5 एकसो गया लिखा वह कोशब पांच घंटे बाद दोनों तक रहता है मनें मिल्था। दूसरा कार कार कार्टू कारटू द्वार Def którzy के दूरीoral आजेंज दूरी क crta के दूरी की दिसा मैंते इधर न जा रहा है कारश उधर जा रहा है भी परी तो वहां तो कार और वहां पर मान के लिए सी में टक्राया दोनों ना मिला ना स्थान C है तो बीसी है तो बीसी बराबर क्या हो जाएगा फाइब पांच घंटा बाद वो भी पांच घंटा चला तो 5 और वो कार का चाल को मार रहे है तो 5Y हो गया ठीक तो यह भी 5 दूसरा कार है वो भी 5 घंटा चला तो 4 गती गुना समय है तो समय 5 और गती है Y Y की चाल से चल रहा है तो 5Y हो जाएगा अब देखिए हमको A B दिया हुआ है A B दिया हुआ है कतना 100 km ठीक है 100 km A B है लेकिन उतर B C तो नहीं दिया हुआ है तो A C A से C तक का गाड़ी गया तब ठकराया तब मिला दोनों आपस में ठीक है तो क्या लिखेंगे यह A B जो है यह A C पूरा A C है A C में से अगर B C को घटा देंगे तो A भी आएगा तो लिख देंगे A C माइनस B C बराबर 100 है दिया हुआ है तो A C कितना है देखिए A C A से C तक गिया A से C तक पहला कार कहां से कहां तक गिया A से C तक है एक सोब को भी इदर कर देते हैं और इसको माल लेटे समिकरन वन या वाव इसको सोल्व कर गएगा उसका बाद दूसरा कंडिशन दीखते हैं एक ही दिशा मगर कार चलना शुरू कर रही यह भी इदर और यह भी इदर तो एक घंटा में मिल जाता है अगला condition A से B car जो है पहला car car 1 car 2 पहला car दूसरा कर दोनों एक ही वीपरीज दिस हम चलना सुरू गिया तो यहां पर कहीं पर आका मान चली मिलेगा A, B, D मान लेते था कि confusion ना हो तो car 1 जो है और A, B के दूरी ते 100 km दिया हुआ है यहां से यहां तो एक घंटे में एक घंटा बाद मिलाते हैं एक घंटे में car 1 दूरा तय की गई दूरी car 1 का अतना दूरी चाहता ही किया तो A से D तक A D मेराबर A D ठीक, A D तक गिया A से D तक गिया ठीक, अब A D को देख A D किसके पराबर होगा तो ताइक के दूरी पराबर होता है समय का होता है दूरी पराबर चाल गुना समय तो चाल या गती चाल दिया हुआ है car 1 का X और समय एक घंटा तो एक गुना X यानि X ठीक है, X हो जाएगा और एक घंटे में car एक घंटे में car 2 यानि दूसरा car दूरा ताइकी गई दूरी ताइकी के दूरी है B से D तक गाए BD बराबर ये भी एक घंटा चला और इसका Y तो एक Y हो गया यानि Y इसका चाल Y से चल रहा है दूसरा कार ठीक अब दखिए दोनों का मिलन हो गया यहाँ तो A B बराबर दिया हुआ है X फिर से लिखेंगे तो A B जो है ये किसको किसको जोड़ने सा आगा AD AD पलस ये BD दोनों को जोड़ ये कना AB है तो BD बराबर है X तो AD देखके इतना आया AD AD X आया पलस BD आया Y बराबर X है तो X पलस Y माइनस X लिख देओ बराबर 0 तो ये समिकरन 2 बन गिया समिकरन 1 उधर समिकरन 2 इधर ठीक है तो समिकरन बनने के बाद आराम से इसको विलोपन भी दिसे परत्यास साबन भी दिसे हल करनी जाए ठीक चलिए लास्ट कुश्चन एक आयत का छेतर फल 9 वर्ग एकाई कम हो जाता है यदि उसकी लंबाई 5 एकाई कम कर दी जाती और 4 आई 3 अकाई बढ़ा दी जाती तो लंबाई 4 की बात कर रही है कुश्चन लंबाई को मान लेते हैं लंबाई बराबर एक्स चौड़ाई बराबर वाई मानने में क्या जाता है ठीक है माना आयत की लंबाई बराबर एक्स आयत है नए आयत है तो आयत की लंबाई बराबर एक्स चौड़ाई बराबर वाई अब बोला है आयत का छेतर फल 9 वर्ग कम हो जाएगा 9 वर्ग कम हो जाता यदि उसकी लंबाय 5 पहांच इक कम कर दी जाए और चवड़ाई की उतना कम कर दी जाए यदि हम लंबाय को 3 एकाई और चावड़ाई को 2 इंका बढ़ाएदे तो 6 पर शर्शट वर्ग तो किलोमेटर बढ़ जाएगा है समझ बाए चलिए आयत का च्टरफल से पढ़ाए ओतर लंबाई गुना चवड़ाए ठीक है इसको हिंदी यह मिले को थे रहे है लंबाए गुना चवड़ाए बड़ा निज़र तो लंबाई एक्स गुना चवड़ाए ठीक अब देखिए क कोस्चन में कहा जहा रहा है कि आयत के चहत्रफल नौ वर्गो का मों हो जाता है आई चुनकर में यस्त्तिती 1 लंग हो होता है ने जब बुल रहा है लंबाई 5 है लंबाई को एक समने तो लंबाई 5 कामकरने बाट तो पांच माइनस एक्स, पांच कम कर दी जाती और चावडाए 3 इकाई बढ़ा दी जाती, तो चावडाए है वाई, तो वाई को का कि दाती, 3 इकाई बढ़ा दी जाती, ठीक है, तो आयत का छ्यतरफल 9 कम हो जाता, तो देख ये गुणा, ये हो जाता लंबाई गुणा पांच भाबर यह जोर लंब वोड़ाय और एक्स माय मीनिस नो ठीक्ष तीन गना होगा तो एक्समाइच नो फिर ख्यू तिंग्गीक समलेंगा थे पंद्र पलस नौ बराबर जेरो तो थी एक्स माइनेस फाइव थी रहा है स्थी टू सेगें इस्थितिम बोला है चेत्रफल कतना अधिक हो जाता है चेत्रफल सरसट अधिक हो जाता है जब लंबाई तीन और चावडाई को दू बढ़ा दिया जाता ठीक है तो लंबाई पलस तीन कर देते हैं लंबाई को अगर पलस तीन कर दे तो गुना हो जागा फिर चावड है इसको इतना है ठीक देख लंबाई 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 गुझर किल डॉक्त है यह तो ब्रक्ट मने गूना एल पलस वी हो गया घ्रटवाई गुझर के लियुक्त ल भी है, यानि, xy xy ही centuries फिर गुना कर, xय, xy हो गिया x में, ऩो गड़ी, दो एको गिया फिर 3 और vay गुना करे, 3 y हो गिया 3 दूनी zwischen 6 हो गिया बराबर xi, sophistic, अब सब को एक तरफ कर, यानि, ये वह न हो, xy, critics, लूआ या, 2 x फिलास다가 2x3y26-3y3y26-0 2 बजरब्भून विधी आपको आता है कोई दिकत नहीं है आप उसे बना सकते हैं किलिए रहे तो पांच कोस्टेशन हुआ शोको कामेंट जाहेंगे पांचों का कमेंट करिए पहला का एतना अंसर, दूसरा का एतना, तीसरा का एतना, शोगता का एतना करिए पांचों का कमेंट करिए ताकि हमको लगे कहां आप लोग भी पड़ रहे हैं और अगर 55% लाना है तो जरूर से जरूर कमेंट करिएगा जितना कोई कमेंट करिएगा इस question को solve करके पांच गो का अंसर उसका समझिये 95 से plus जरूर आएगा और पांच मेंसे चार अगर सही हुआ चार को का अंसर दियें आप तो फिर 95 से 90 के भी जाएगा तीन को दिये तो 85 से 90 आएगा याद में घारते जागाई चलिए पूरा कमेंट का पूरा अंसर दिचेका ठीक है तो मिलते नेक्ट वीडियो में थैंक्स वर्वाच्च वर्वाच्च